दोस्तों मुंग फली खाना किसे पसंद नहीं होता मुंग फली में कार्बो हाइडरेट मिनरल्स कैल्सियूम प्रोटीन और धेर सार से विटामिन्स मौचूध होते हैं यह सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है लेकिन अगर हम मुंग फली को गुड के साथ खाएं तो यह ह पानी में भीगो कर रख दियना है और सुबह आप चाहें तो उस मुंग फली को पानी में वॉयल भी कर सकते हो या फिर कच्छा खा सकते हो आप लगब 15-20 ग्राम गुड के साथ मुंग फली का सेवन कीचे यह इतने जबरदस्त फायदे देगा दोस्तों कि यह बड़ी से ब करते हैं उसके लिए मुंग फली और गुड का सेवन ला जवाब फायदे करता है मुंग फली और गुड में मौजूद फाइबर पेट की प्रॉलम जैसे की एसलीटी या फिर कबज को दूर रखते हैं इसके लावा इससे पाचन क्रिया भी दूरुस्त रहती है यह वजन ग मिलती है दानत और हड्यों की मजबूती के लिए प्रोटीन और केलिष्यों जे भर्पूर मुंग फली वा गुड का सेवन करने इसे रंग निखरता है साथ ही मुंग फली और गुड खाने से बालों में चमक और मजबूती बढ़ती है इन में मौजूद एंटी आक्सिडेंट, आरन, फॉलिट, कैल्शियम और जिंक, शरीर में कैंसर सेल्स से लड़ने में हल्प करते हैं इसलिए रोजाना इसका सेवन बहुत जरूरी है मुंग फली और गुड का कॉंबिनेशन कॉलिस्ट्रोल लेवल को कंट्रोल करता है जिसे दिल की बिमारियों से बचा होता है अगर आप भी दिल की बिमारियों से बचना चाहते हो तो रोजाना इसका सेवन अवश्य करें थंड के दिनों में गुड और मुंगफली से बनी ही चिक्की खानी की सलाधी जाती है क्योंकि इससे शरीर में गर्मी बनी रहती है इन दोनों में आरन भरकूर होता है जो बलड सर्कुलेशन को ठीक करने और दिल की बिमारी से बचाने में हल्प करता है इसके लावा दोस्तों ये कुरसों की शाररी कमचोरी को दूर करता है अंधुरूनी कमचोरी को दूर करता है आखों की रोषनी बढ़ाता है दोस्तों मुंगफली और गुड में वो सारे पोशकततों पाय जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं तो आप प्रेगनेंसी के दौरान मुंख फली और गुड़ खाने से पहले प्रेटर से जरूर बात करें इसके लावा प्रेट्स के दौरान इसे खाने से कमर दर्द येसी प्रॉलम दूर हो जाती है तो आज इस वीडियों बस इतना ही दोस्तों, I hope आप कोई वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी, फादे मन लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों आप परिवार के सदस्यों साथ शेर कर देजिए, और होसला आप जाई के लिए जाते आते वीडिय करते वीडियों आप उस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद